My dear students, dear friends and dear brothers and sisters, once again I welcome to all of you in Dr. S. Chandra Online Classes for Education. मेरे प्रिय विद्यार्थियों, प्यारे भाई और बहनों, प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, मैं आप सभी लोगों का एक बार फिर से Doctor S Chandra online classes for education में स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, उत्तर प्रदेश सरकार छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति योजना सत्र 2023-24 के लिए शासनादेश 11 जनवरी 2024 के द्वारा एक बार फिर से संशोधित समय सारणी जारी की गई है। प्रिय विद्यार्थियों, अनुसूचित जात एवं अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए जो संशोधित समय सारणी है वो क्या है, जो आवेदन तिथि में बढ़ोतरी हुई वो क्या है, इसके बारे में हम सभी लोग आज के इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम संशोधित समय सारणी के बारे में चर्चा करेंगे। अनुसूचित जात एवं अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति योजना सत्र 2023-24 के लिए जो आवेदन करने की समय सारणी है, जैसा कि पूर्व के वीडियोस में भी मैंने बताया था कि वह दो चरणों में है, प्रथम चरण और द्वितीय चरण। उसमें शासनादेश 11 जनवरी 2024 के द्वारा कुछ संशोधन किया गया है। तो संशोधित समय सारणी क्या है या शासनादेश 11 जनवरी 2024 के अनुसार जो समय सारणी है वो क्या है, इसको हम सभी लोग आज के इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। प्रिय विद्यार्थियों, देखिए आपके स्क्रीन पर एक शासनादेश है जो कि दिनांक 11 जनवरी 2024 का है। प्रेषक है राजकुमार झा, अनुसूची उत्तर प्रदेश शासन सेवा में निदेशक समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ, निदेशक जनजाति विकास विभाग उत्तर प्रदेश लखनऊ। इसका विषय है वित्तीय वर्ष शैक्षिक सत्र 2023-24 में दशमोत्तर कक्षाओं में अध्ययनरत उत्तर प्रदेश के मूल निवासी अनुसूचित जात अनुसूचित जनजाति के छात्रों हेतु छात्रवृत्ति, शैक्षिक भत्ता एवं शुल्क प्रतिपूर्ति व अन्य कार्यों हेतु संशोधित समय सारणी के संबंध में। और इसके अनुसार जो समय सारणी है, जो अपडेटेड टाइम टेबल है, उसको हम देखते हैं। सबसे पहला प्रक्रियात्मक कार्यवाही के अंतर्गत मास्टर डेटा को लॉक करना है और मास्टर डेटा को लॉक करने की जो समयावधि है शिक्षण संस्था द्वारा मास्टर डेटा को तैयार करना, वह है 12 जनवरी 2024 से लेकर के 15 जनवरी 2024 तक का समय निर्धारित किया गया है। विश्वविद्यालय या एफिलिएटिंग एजेंसी या जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा फीस आदि का सत्यापन करने के लिए जो तिथि निर्धारित है वह है 16 जनवरी 2024 तक। जिला समाज कल्याण अधिकारी द्वारा फीस आदि का सत्यापन 17 जनवरी 2024 तक। अब बात आती है आप विद्यार्थियों की, तो छात्र छात्र छात्रों के स्तर से ऑनलाइन आवेदन या भुगतान आदि की प्रक्रिया ध्यान दीजिए। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था कि SC/ST के विद्यार्थियों के दो चरणों में ऑनलाइन आवेदन होना है।
तो जो प्रथम चरण की हम सबसे पहले बात करते हैं, प्रथम चरण के लिए विद्यार्थियों द्वारा जो ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है वह क्या है, 31 दिसंबर 2023 है, जो कि बीत चुकी है। और उसके अनुसार 31 दिसंबर 2023 जो अंतिम तिथि थी उसके अनुसार जो है विद्यार्थियों को प्रिंट आउट 3 जनवरी तक निकालना था और हार्ड कॉपी समस्त संलग्नों को सहित अपने महाविद्यालय या अपने संस्थान में 8 जनवरी 2024 तक जमा करना था। उसको ऑनलाइन फॉरवर्ड करने के लिए देखिए जो है डेट है वो अभी भी डेट बचा हुआ है। शिक्षण संस्था द्वारा आवेदन पत्र को ऑनलाइन वेरीफाई करना और उसको फॉरवर्ड करने के लिए 23 जनवरी 2024 तक का समय निर्धारित है। इस समय में क्या है कि शिक्षण संस्थान जो है अपने समस्त विवरण का मिलान करेंगे, ऑनलाइन आवेदन पत्र को प्राप्त करेंगे, अपात्र छात्रों के आवेदन को निरस्त करेंगे और पात्र छात्रों के आवेदन को ऑनलाइन वेरीफाई और फॉरवर्ड करेंगे, जो कि कार्य इस समय चल रहा है, जिसकी अंतिम तिथि है 23 जनवरी 2024। और प्रथम चरण के समय सारणी के अनुसार नवीनीकरण न करने वाले छात्रों को चिन्हीकरण हेतु भौतिक सत्यापन के लिए जो समय है वह 8 जनवरी 2024 से लेकर के तीन, तीन मई 2024 तक का समय इसमें दिया हुआ है। विश्वविद्यालय एफिलिएटिंग एजेंसी जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा वास्तविक छात्रों का सत्यापन व अपात्र छात्र पाठ्यक्रम और संस्था को ब्लॉक करने के लिए 24 जनवरी 2024 से लेकर के 20 फरवरी 2024 तक का समय है। एनआईसी द्वारा स्क्रूटनी 24 जनवरी 2024 से लेकर के 9 फरवरी 2024 तक है। जनपदीय समिति द्वारा शुद्ध डाटा लॉक करना 12 फरवरी 2024 से लेकर के 12 मार्च 2024 तक का है। त्रुटिपूर्ण आवेदन को छात्रों के स्तर से सही करना, अर्थात यदि कोई त्रुटि रह गई है तो आपके लॉगिन पे दिखेगा और उसको सही करने के लिए जो समयावधि दी गई है वह है 12 फरवरी 2024 से लेकर के 15 फरवरी 2024 तक। और यदि आप कोई संशोधन करते हैं तो जो आपका संशोधित आवेदन पत्र होगा उसकी आपको हार्ड कॉपी निकालनी है और फिर से आपको सारे डॉक्यूमेंट्स लगा करके अपने शिक्षण संस्था में जमा करने हैं। आपका जो शिक्षण संस्थान है आपके फॉर्म को एक बार फिर से वो प्राप्त करेगा, ऑनलाइन उसको प्राप्त करेगा, फिर उसी को वेरीफाई करेगा और फिर से उसको ऑनलाइन सत्यापित करेगा और ऑनलाइन फिर उसको फॉरवर्ड या अग्रसारित करेगा, जिसके लिए अंतिम तिथि जो है वो क्या है, 17 फरवरी 2024 तक की निर्धारित है। एनआईसी द्वारा पुनः स्क्रूटनी 19 फरवरी 2024 से लेकर के 26 फरवरी 2024 तक करना है। जनपदीय समिति द्वारा अवशिष्ट शुद्ध व अशुद्ध डाटा लॉक करना 12 मार्च 2024 तक, मांग सृजन 17 मार्च 2024 तक और धनराशि का अंतरण जो है प्रथम चरण के विद्यार्थियों के लिए 22 मार्च 2024 तक है। अर्थात ऐसे विद्यार्थी जो 31 दिसंबर 2023 के पूर्व में ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं, यदि सब कुछ सही रहता है सारे डेटा आपके जो सही हैं, जो लॉक डेटा है आपका वो सही है, करेक्ट है, तो आपके अकाउंट में, उस अकाउंट में जो कि आधार से लिंक है, एनपीसीआई से मैप्ड है, उसमें स्कॉलरशिप की और फी रिम्बर्समेंट अर्थात शुल्क प्रतिपूर्ति का जो धनराशि है वो आपके अकाउंट में 22 मार्च 2024 तक क्रेडिट हो जाएगा। अब चलिए हम द्वितीय चरण की बात करते हैं। SC/ST के विद्यार्थियों के लिए एक और अवसर दिया गया है और वो अवसर जो है सेकेंड सेशन या द्वितीय चरण के रूप में दिया गया है। द्वितीय चरण में ध्यान दीजिए, विद्यार्थियों द्वारा जो ऑनलाइन आवेदन करना है, छात्र छात्राओं द्वारा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जो समयावधि निर्धारित है वह 1 जनवरी 2024 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक की समयावधि निर्धारित है। तो ध्यान दीजिए, 1 जनवरी 2024 से लेकर के 31 जनवरी 2024 तक का समय निर्धारित है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए SC और ST के विद्यार्थियों के लिए। छात्र द्वारा त्रुटियों को सुधार करने व फाइनल प्रिंट आउट निकालने से पूर्व तीन कार्य दिवसों में इसके लिए 3 अप्रैल 2024 तक की लास्ट डेट है। हार्ड कॉपी छात्र छात्रा द्वारा वांछित संलग्नकों से शिक्षण संस्था में जमा करने की जो अंतिम तिथि है वह 8 अप्रैल 2024 तक की निर्धारित है। अर्थात सेकेंड सेशन में या द्वितीय चरण में 8 अप्रैल 2024 तक आपको अपने ऑनलाइन आवेदन की हार्ड कॉपी समस्त डॉक्यूमेंट समस्त संलग्नकों के साथ अपनी संस्था में जमा कर देनी है। शिक्षण संस्थान द्वारा आवेदन पत्र को ऑनलाइन सत्यापित करना और उसको अग्रसारित करने के लिए जो अंतिम तिथि निर्धारित है वह 15 अप्रैल 2024 है। 15 अप्रैल 2024 तक जो आपके संस्थान के द्वारा आपके ऑनलाइन आवेदन पत्र को रिसीव किया जाएगा, उसका मिलान किया जाएगा, उसको वेरीफाई किया जाएगा ऑनलाइन और ऑनलाइन उसको आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। उसके लिए अंतिम तिथि है 15 अप्रैल 2024 तक। विश्वविद्यालय एथलेटिक एजेंसी जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा वास्तविक छात्रों का सत्यापन व अपात्र छात्र पाठ्यक्रम संस्था को ब्लॉक करने के लिए जो समयावधि है वह 16 अप्रैल 2024 से लेकर के 26 अप्रैल 2024 तक है। एनआईसी द्वारा स्क्रूटनी 16 अप्रैल 2024 से 25 अप्रैल 2024 तक है। जनपदीय समिति द्वारा शुद्ध डाटा लॉक करना 26 अप्रैल 2024 से लेकर के 14 जून 2024 तक है। त्रुटिपूर्ण आवेदन को छात्रों के स्तर से सही करना, यह ध्यान दीजिए कि सेकेंड सेशन में या द्वितीय चरण में जो विद्यार्थी उसमें कोई त्रुटि रह जाती है उसके ऑनलाइन आवेदन में, तो उनको उनके लॉगिन पर दिखेगा और उसको सही करने की जो समयावधि है वह 26 अप्रैल से लेकर के 3 मई 2024 तक की निर्धारित की गई है। तो 26 अप्रैल से लेकर के 3 मई 2024 तक में आप अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में जो भी त्रुटि है उसको सुधार कर लेंगे और सुधार करने के बाद 26 अप्रैल 2024 से लेकर के 7 मई 2024 के बीच आपको अपने जो आपने सुधार किया है ऑनलाइन आवेदन में उसकी हार्ड कॉपी समस्त संलग्नकों के साथ पुनः अपनी संस्था में आपको जमा करनी है और उस ऑनलाइन आवेदन को आपका संस्था ऑनलाइन रिसीव करेगा, ऑनलाइन वेरीफाई करेगा, ऑनलाइन फिर से अगेन दोबारा फॉरवर्ड करेगा। उसके लिए जो समयावधि है वह 26 अप्रैल 2024 से लेकर के 7 मई 2024 तक का निर्धारित है। एनआईसी द्वारा पुनः स्क्रूटनी 8 मई 2024 से लेकर के 16 मई 2024 तक है। जनपदीय समिति द्वारा डाटा लॉक करने की जो समयावधि वह 14 जून 2024 तक है। मांग सृजन 18 जून 2024 तक है। और अंत में द्वितीय चरण के विद्यार्थियों के लिए जिनका सारा डेटा वेरीफाई होता है, सब कुछ सही रहता है, सत्य प्रतीत होता, सत्य ऑनलाइन मिलान करने के बाद पाया जाता है, ऐसे विद्यार्थियों के अकाउंट में, ऐसा अकाउंट जो आधार से लिंक है, आधार सीडेड है या एनपीसीआई से मैप्ड है, उनके अकाउंट में फी रिइंबर्समेंट और स्कॉलरशिप अर्थात छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि 28 जून 2024 तक उनके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। तो जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लॉक डेटा वाले छात्रों को पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से आधार सीडेड या एनपीसीआई से मैप बैंक खातों में धनराशि अंतरित करने की जो अंतिम तिथि है 28 जून 2024 तक है SC/ST के ऐसे विद्यार्थियों के लिए जो कि द्वितीय चरण में आवेदन करते हैं। तो यह है अपडेटेड समय सारणी जो कि 11 जनवरी 2024 के द्वारा संशोधित की गई है, विशेष रूप से अनुसूचित जात और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए। ध्यान देना है, इसमें जो सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात है कि अनुसूचित जात और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए जो ऑनलाइन आवेदन करना है वहाँ पे दो बार अवसर मिल रहा है, एक तो प्रथम चरण में और द्वितीय चरण में। प्रथम चरण के लिए जो अंतिम तिथि वह इकतीस दिसंबर 2023 थी ऑनलाइन आवेदन करने की विद्यार्थियों के द्वारा, जो कि बीत चुकी है। लेकिन द्वितीय चरण में जो ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि वह जारी है। द्वितीय चरण में विद्यार्थियों के ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वह इकतीस मार्च है, एक जनवरी 2024 से लेकर के इकतीस जनवरी दो हज़ार इकतीस मार्च 2024 तक। तो एक जनवरी से प्रारंभ हो चुका है द्वितीय चरण और 31 मार्च 2024 उसकी अंतिम तिथि है विद्यार्थियों के द्वारा ऑनलाइन आवेदन करने की। तो प्रिय विद्यार्थी, यह था 11 जनवरी 2024 के अनुसार updated time table for S C and S T category students. तो डियर स्टूडेंट्स, इस तरह से हम सभी लोगों ने शासनादेश 11 जनवरी 2024 के द्वारा जो संशोधित समय सारणी है सत्र 2023-24 के लिए अनुसूचित जात और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की, उसको देखा, पूरी समय सारणी को देखा और ये देखा कि पूरी समय सारणी में अनुसूचित जात और अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों को दो चरणों में ऑनलाइन आवेदन करना है। जो प्रथम चरण में नहीं कर पाए हैं ऑनलाइन आवेदन, वे द्वितीय चरण में कर सकते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. इस वीडियो को आप लाइक करिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे कि वे भी इस वीडियो को देख सके और इस वीडियो के द्वारा जो अपडेटेड टाइम टेबल है उसके बारे में जान सकें। यदि अभी तक उन्होंने ऑनलाइन आवेदन नहीं किया स्कॉलरशिप का तो भी कर सके। और साथ ही साथ यदि आपको कोई प्रश्न है, कोई समस्या है तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। कमेंट्स के द्वारा जो भी आपकी समस्याएं हमारे पास आएंगी, हम आपकी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करेंगे और साथ साथ आपके प्रश्नों का उत्तर भी देने का प्रयास करेंगे। और साथ ही यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जहां पर सब्सक्राइब लिखा है उसके बगल में बेल का आइकन है, उसको प्रेस कर दीजिए। उसको प्रेस करने पर कुछ ऑप्शंस आते हैं जिसमें से आप ऑल की ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे यह होगा कि जो भी नए वीडियोज़ इस चैनल पर आएंगे आपके कोर्स से रिलेटेड या स्कॉलरशिप से संबंधित, उसकी नोटिफिकेशन, उसकी सूचना आपको समय से मिल जाएगी और आपका कोई भी वीडियो छूटेगा नहीं, मिस नहीं होगा। So dear students, thanks for watching, thanks to all of you. Please like, share and comment on the video. Also subscribe the channel and press the bell icon all. आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।